नमस्कार, जोहार आप सभी को। झारखंड PGT देने वाले सभी कैंडिडेट ध्यान से इस वीडियो को देखिए। आपको इसमें सिलेबस पूरे कंप्लीट जो है यहाँ पे दिखाई जाएगी और ऑफिशियल PDF है ये। ये कोई अपने मन से मनगढ़ंत चीज़ों को सिलेबस में नहीं डाला गया है। जो ऑफिशियल PDF, जो स्पेशल ब्राउचर सरकार के द्वारा जारी की गई है, उसी को हम लोग आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। हम लोग कहने का मतलब टीम। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। उससे पहले मैं आपसे दो सवाल पूछूंगा। आपको ये बताना है झारखंड का सबसे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है और किस जिले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। दोनों का आंसर आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। आगे देख लेते हैं परीक्षा का स्वरूप यानी कि exam pattern कैसा रहने वाला है। तो exam pattern CBT यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी कि कंप्यूटर पे एग्जाम देना है आपको। पहली बात तो क्लियर हो गई। दूसरी बात, आपका सब्जेक्ट अलग-अलग है तो अलग-अलग डे में आपका एग्जाम लिया जाएगा और याद रखिएगा नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। सपोज कर लेते हैं कि मैथ्स वाले का दो अलग-अलग दिन एग्जाम कंडक्ट कराया गया, तो ऐसे में नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होगी। आगे देख लेते हैं, नॉर्मलाइजेशन के आधार पर तैयार किया जाएगा। लेकिन याद रखिए, सपोज कर लेते हैं कि ए और बी, मान लेते हैं ए पूजा है और बी कौन है, बी है विपिन, और पूजा और विपिन ने एग्जाम दिया और दोनों के स्कोर बराबर बराबर आ गए, तो ऐसे में एक ही सीट है तो किन्हें जॉब मिलेगी। तो याद रखिएगा, अगर विपिन बड़ा है एज में तो विपिन को जॉब मिल जाएगी, पूजा को जॉब नहीं मिलेगा, यानी कि जिसकी एज ज़्यादा है उसे जॉब दे दिया जाएगा। क्लियर हो गई होगी बातें। आगे देखते हैं परीक्षा का स्वरूप जो है एक ही चरण में, यानी कि पीटी मेंस का कोई यहाँ पे झंझट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक परीक्षा ली जाएगी और ये आखिरी अंतिम परीक्षा होगी, फाइनल एग्जाम होगा। अब इसमें एग्जाम किस लैंग्वेज में लिया जाएगा तो देखिए, सभी परीक्षा के प्रश्न जो होंगे हिंदी और अंग्रेजी में होंगे, सिर्फ भाषा को छोड़कर। सपोज कर लें कि आपका सब्जेक्ट English है तो वो सिर्फ English में ही आएगा, अगर हिंदी है तो हिंदी में ही आएगा। आप बोल रहे होगे कि ये तो बेसिक बातें हैं, सबको पता है, मैंने क्लियर करके बताने की कोशिश करी है ताकि कोई भी मन में आपका डाउट नहीं रहे। अगर कोई डाउट होता हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ लेना, मैं सारे कमेंट के आंसर जरूर दूंगा। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन को मैं खोलकर जरूर देखूंगा और आपके क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करूंगा। अब बात करते हैं मेंस एग्जाम यानी कि मुख्य परीक्षा की। तो देखिए, इसे आप टू पार्ट में डिवाइड कर दो। जो एग्जाम होगा आपका दो अलग-अलग शिफ्ट में होगा। पहले शिफ्ट में जो है ना सामान्य ज्ञान और हिंदी की परीक्षा ली जाएगी और दूसरे शिफ्ट में आपके सब्जेक्ट का जो है वो एग्जाम लिया जाएगा। अब देखिए, यानी कि पेपर वन और पेपर टू अलग-अलग लिया जाएगा। पेपर वन जो होगा वो सौ अंकों का होगा और इसमें आपको तैंतीस प्रतिशत अंक लाने ही होंगे, यानी कि सौ में तैंतीस नंबर आप नहीं लाओगे आपका बेड़ा गर्क हो जाएगा, यानी कि पेपर टू आपका चेक नहीं किया जाएगा। यानी कि ये क्वालिफाइंग है, इसमें पास हो तभी आपकी प्रक्रिया आगे बढ़ेगी।
और 33 नंबर के लिए कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है और ना ही पेपर टू के लिए नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि हम लोग क्या बोल सकते हैं, no negative marking in this examination, there is no negative marking, यानी कि कोई भी ऋणात्मक एक अंक नहीं दिए जाएंगे। आगे देख लीजिए, पेपर टू में 300 अंकों का प्रश्न होगा जो कि आपके सब्जेक्ट से कंसर्न होगा। Chemistry वाले को Chemistry का 300 नंबर के एग्जाम लिए जाएंगे, मैथ्स और Physics का भी हो तो मैथ्स वाले का भी 300, Physics वाले का भी 300, English वाले का भी 300, Hindi वाले का भी 300 अलग से आपको देना होगा। अब बात करते हैं पेपर वन, जिसमें सारे सब्जेक्ट के लिए जो है बराबर बराबर सभी सब्जेक्ट वाले को ये पेपर तो देना ही देना है, चाहे आपका सब्जेक्ट कुछ भी हो, ये सारे क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे एग्जाम में। देखिए इसमें 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, 50 प्रश्न सामान्य ज्ञान और 50 प्रश्न हिंदी भाषा से होंगे। हिंदी भाषा थोड़ी सी इजी इसलिए रहेगी क्योंकि आपको अपठित अनुच्छेद पूछा जाएगा, यानी कि अनसीन पैसेज से आपको प्रश्न बनाने हैं, यानी कि आंसर आपके पैसेज में ही छिपा हुआ है, आपको सिर्फ ढूंढना है चार ऑप्शन में से कौन सा राइट है पैसेज को देखकर। ये तो क्लियर हो गई बातें। अब देखिए फंसता है मामला कहाँ पे, जीके में। तो जीके का सेक्शन थोड़ा इन्होंने बढ़ा रखा है, तो मैं आपको सारी बातें यहाँ पे दिखा देता हूँ ताकि कोई भी डाउट आपका नहीं रहे। देखिए अनसीन पैसेज से 25 नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा और 25 नंबर हिंदी ग्रामर यानी कि हिंदी व्याकरण से प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य अध्ययन में क्या-क्या पूछा जाएगा, डायरेक्ट टू the point मैं आपको बता देता हूं। झारखंड, भारत और पड़ोसी देशों के बीच के संबंध में विशेष रूप से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। समसामयिक विषय यानी कि कुछ करंट अफेयर्स भी आपको इसमें देखने को मिलेगा, जिसमें जो भी साइंटिस्ट डेवलपमेंट यानी कि जो भी वैज्ञानिक प्रगति हो रही है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जो भी दिए हैं, नोबेल प्राइज को आप यहाँ पे देख लेना, ऑस्कर अवार्ड देख लेना, इसके अलावा ग्रैमी अवार्ड और बाफ्टा यानी कि जो ब्रिटिश एकेडमी के द्वारा पुरस्कार दिया जाता है वो पूछे जाएंगे। मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा, don't worry. आगे देखिए, भारतीय भाषाएं, पुस्तक, लिपि और राजधानी मुद्रा से प्रश्न पूछे जाएंगे। खेल खिलाड़ी और महत्वपूर्ण घटनाएं को भी इंक्लूड किया गया है। भारत का इतिहास, संस्कृति, भूगोल, पर्यावरण, आर्थिक परिदृश्य, स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि एवं प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषताएं एवं भारत का संविधान एवं राज व्यवस्था से प्रश्न पूछे जाएंगे। पंचवर्षीय योजना से भी प्रश्न पूछा जाएगा। झारखंड राज्य की भौगोलिक स्थिति और राजनीतिक स्थिति की सामान्य जानकारी आपके पास होनी चाहिए। अब देखिए इसमें साइंस सेक्शन से क्या पूछा जाएगा, तो टेंथ लेवल में जो आपने साइंस पढ़ा है एट नाइन टेन और उससे नीचे भी, यानी कि ऐसा समझ लो सिक्स टू टेन के एनसीईआरटी को पढ़ लोगे काम आपका बन जाएगा। आगे देखिए मानसिक क्षमता जो है इसमें reasoning, ये बात हो रही है reasoning की, तो reasoning में सीरीज वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कुछ इमेज से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। Reasoning से भी प्रश्न पूछे जाएंगे, तो ऐसे में इन चीज़ों को देख लेना है आपको। झारखंड राज्य से क्या पूछा जाएगा, झारखंड राज्य के भूगोल, इतिहास, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, इससे प्रश्न पूछे जाएंगे।
खान और खनिज उद्योग का क्या क्या है झारखंड में, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का क्या योगदान है, ये पूछा जाएगा। विकास योजनाएं, खेल खिलाड़ी, व्यक्तित्व, नागरिक उपलब्धियां, अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विषय। पांचवें नंबर पे देखिए कंप्यूटर के भी प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें M S window operating system, M S office और इंटरनेट संचालन की विधियों के बारे में आपसे प्रश्न पूछा जाएगा। अगर आपका सब्जेक्ट अलग-अलग है, इसलिए मैं अलग से डेडिकेटेड सब्जेक्ट की वीडियो लेकर आऊँगा। नीचे कमेंट करके आप अपने सब्जेक्ट को लिख दीजिए, ताकि कोई भी आपका जो है सब्जेक्ट के ऊपर एक वीडियो डेडिकेटेड बनाई जाएगी, तो आप अपने सब्जेक्ट का नाम लिख लें। जिनकी संख्या ज़्यादा होगी सबसे पहले उन्हीं सब्जेक्ट की वीडियो को मैं पब्लिश करूंगा। जाते जाते एक सूचना देते जाता हूं, अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए होगा तो यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, यहाँ से आपको इंस्टा की आईडी दिख रही होगी। 49 में previous year question paper provide कर दिया जाएगा पेपर 1 और पेपर 2 के लिए। 99 में झारखंड जीके के नोट्स आपको शेयर कर दिए जाएंगे, झारखंड और जीके के जो भी प्रश्न हैं, reasoning के प्रश्न हैं, वो आपको शेयर कर दिए जाएंगे। वीडियो को यहाँ तक आपने देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नए हैं आप, पहली बार चैनल पे पधारे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो छोटा मोटा जो बेल आइकन दिख रहा होगा ना, उसको भी दबा देना है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.